हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के उन महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में 2022, 2020, 2019, 2018, 17, 16 में ये सभी प्रश्न आपके कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इनमें से ही आपके बोर्ड के एग्जाम में 27 फरवरी को प्रश्न बनेंगे। तो आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं फ्रेंड्स कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 70 में 70 नंबर आसानी से प्राप्त कर सकें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपके सामने पहला सवाल है कि वैद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है जनित्र, अमीटर, धारामापी या मोटर। तो फ्रेंड्स वैद्युत धारा को जो उत्पन्न करता है उसे हम जनित्र बोलते हैं। तो इसका सही जवाब तो ए होगा। फ्रेंड्स इसके साथ में आप याद रखिएगा जो वैद्युत धारा होता है जो जनित्र उत्पन्न करता है, जनित्र को ही हम क्या कहते हैं, डायनमो भी कहते हैं। ठीक है, डायनमो, ठीक है, डायनमो कहेंगे, जनित्र कहेंगे। ठीक है, ऑप्शन में कभी कभी जनित्र न, न मिलके आपको डायनमो मिलता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपका अगला सवाल है कि एक चालक तार में दो एम्पियर की धारा 10 वोल्ट पर एक मिनट तक प्रवाहित की गई, तार में व्यय हुई वैद्युत ऊर्जा का मान होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए क्या पूछा है, वैद्युत ऊर्जा पूछा है। देखिए वैद्युत ऊर्जा डब्ल्यू बराबर क्या होता है आपका, वी आई टी होता है। ठीक है, अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक चीज़ बताते हैं कि यदि अभी आप फार्मूला आपको नहीं याद है तो पूरे विज्ञान का फार्मूला हम आप सभी के लिए वीडियो बना के अपलोड कर दिए हैं, आप जाके उसको प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, V का मान कितना है, 10 वोल्ट है, तो यहाँ पे लिखेंगे 10 गुणे आई का मतलब धारा होता है कितना है, 2 है, समय कितना है, 1 मिनट। तो फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिएगा कि समय को हमेशा सेकेंड में लिया जाता है ना, तो 1 मिनट में कितने सेकेंड होते हैं, 60। अब इसको गुणा कर लीजिए, छः दूना के बारह होगा, दो को जीरो बढ़ जाएगा, यानी कि एक दो जीरो हो जाएगा, आपके कितना हो जाएगा, 1200 जूल होगा। ठीक है, इस सवाल को ऐसे लगाना था। चलिए अब हम देखते हैं कि ऑप्शन में कौन सा 1200 जूल है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा डी। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक टेस्ला बराबर होता है, वीवीआई प्रश्न आप याद रखिएगा, जितने भी मात्रा के फ्रेंड्स आप उसको जरूर याद रखिएगा कि एक टेस्ला बराबर होता है, ऑप्शन है आपके सामने एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या एक गौस या दस पे माइनस फोर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या दस पे माइनस फोर गौस। तो फ्रेंड्स जो होता है एक टेस्ला जो बराबर होता है आपका एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। इसका सही जवाब होगा आपका ए। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे कि ताप बढ़ाने पर किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोध क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बताते हैं तीन कंसेप्ट। एक होता है आपका चालक, एक होता है अचालक, ठीक है, देखिए चालक में जब हम ताप बढ़ाते हैं तो इसका वै देखिए ताप बढ़ा तो वैद्युत प्रतिरोध क्या होता है, वैद्युत प्रतिरोध बढ़ता है। ठीक है, ताप बढ़ाएंगे तो वैद्युत प्रतिरोध बढ़ता है, लेकिन अचालक जो होता है उसमें यदि हम ताप को बढ़ाते हैं, ताप बढ़ाए, टेम्परेचर बढ़ाए, तो उसमें प्रतिरोध का मान क्या होता है, घटता है। इसको याद रखिएगा। देखिए चालक में क्या होगा, आपका वैद्युत प्रतिरोध का मान बढ़ता है, लेकिन यहीं पर अचालक रहता है तो उसका आंसर हो जाता है कि घटता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब भी होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, वीवीआई है। देखिए प्रतिरोध का मात्रक है। अब प्रतिरोध को देखिए, प्रतिरोध को तो पहले आपको पता होगा, प्रतिरोध को कैपिटल आर से दिखाते हैं और इसका मात्रक क्या है, देखिए एम्पियर, ओम, वोल्ट या कूलाम। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपको तो सही जवाब होगा ओम, यानी सी वाला ऑप्शन सही होगा। इसके साथ में आप याद रखिएगा कि जो एम्पियर होता है वो धारा का मात्रक होता है। ठीक है, यहाँ पे वोल्ट जो होता है वो वोल्टेज का होता है या विभवांतर, ठीक है, विभवांतर कहते हैं या वोल्टे वोल्टेज कहते हैं, इसका मात्रक होता है। इसके साथ जो कूलाम होता है ये आवेश का मात्रक होता है। इन सभी प्रश्नों को आप साथ में याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, मात्रक से हर साल बोर्ड के एग्जाम में सवाल बनते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे बताते हैं आपको। यदि आर प्रतिरोध, देखिए आर प्रतिरोध के दो प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा जाए तथा एक, ठीक है, एक आर प्रतिरोध को इनके श्रेणी में जोड़ा जाए तो परिणामी प्रतिरोध होगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। इसमें कह रहा है कि आर प्रतिरोध को समानांतर में, देखिए दो प्रतिरोध है आर, देखिए इसको क्या कर रहा है, पहले समानांतर में जोड़ रहा है, इसका मान आर है और इसका मान भी क्या है आपका आर है। फिर एक प्रतिरोध की इसके सीरीज में जोड़ दिया, ठीक, इसको सीरीज में। अब पूछ रहा है कि तुल्य प्रतिरोध कितना होगा। अब इसको हल कर लीजिए। देखिए इसको हल करेंगे आप तो क्या होगा, इसका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, जब इसको हल करेंगे तो होगा आपका टू, देखिए इसका होगा क्या, देखिए यहाँ पे हल करके बताते हैं आपको, one upon R plus one upon R हो जाएगा, वन अपन आर डैश। देखिए ये होगा वन अपन आर डैश बराबर कितना हो जाएगा, एक एक टू बटा के आर होगा, तो आर डैश बराबर क्या हो जाएगा, आर बटा के टू हो जाएगा। ठीक है, आर बटा के टू हो जाएगा। अब देखिए आर बटा के टू है और आर आपका सीरीज में हो जाएगा, जब सीरीज में होगा तो कैसे जोड़ेंगे, आर बटा के टू प्लस आर, देखिए कितना हो जाएगा, आर प्लस टू आर बटा के टू, कितना हो जाएगा, थ्री आर बाई टू। तो इस सवाल को ऐसे लगाना था। चलिए देखते हैं ऑप्शन में कितना दिया है, तो इसका सही जवाब होगा थ्री आर बाई टू। देखिए कितना आया था आपका थ्री आर बाई टू, तो इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन सही होगा।
आपका अगला सवाल है सातवां नंबर का कि स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है। फ्रेंड्स आप इसको जरूर प्रश्न को याद रखिएगा, ठीक है। ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में हर साल पूछता है कि स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है। ऑप्शन है 25 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर या अनंत। देखिए फ्रेंड्स स्वास्थ्य आँख के लिए जब दूर बिंदु पूछेगा तो इसका आंसर होगा अनंत। लेकिन फ्रेंड्स इसके साथ में एक प्रश्न आप और याद रखिएगा कि दूर बिंदु की जगह पर यदि निकट बिंदु पूछता है, क्या पूछेगा आपसे सवाल पूछ दे कि निकट बिंदु, स्वास्थ्य आँख के लिए निकट बिंदु होता है तो आपका आंसर होगा 25 सेंटीमीटर, ठीक है। कितना होगा? 25 सेंटीमीटर। लेकिन जब यही दूर बिंदु पूछता है तो कितना बताएंगे आप? अनंत बताएंगे। इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला आठवां नंबर का सवाल है आपका कि किस रंग में सबसे अधिक विचलन होता है। ऑप्शन है लाल में होगा, पीला में होगा, बैगनी में होगा या हरा में। तो फ्रेंड्स देखिए सबसे ज़्यादा जो विचलन होता है आपका बैगनी रंग में होता है, तो इसका सही जवाब होगा बैगनी, ठीक है। फ्रेंड्स आपको दो तीन कंसेप्ट बताते हैं। एक होता है अपवर्तनांक, यहाँ पे याद रखिएगा फ्रेंड्स, इन्हीं में से सवाल पूछेगा अपवर्तनांक। एक होता है अपवर्तनांक, एक होता है विचलन और एक होता है तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य। देखिए अब यहाँ आप कंसेप्ट सीखिए। देखिए फ्रेंड्स यदि पूछेगा सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक किसका होता है तो लिखिएगा बैगनी, किसका? बैगनी, ठीक। और सबसे कम पूछेगा तो किसका लिखेंगे? लाल का लिखिएगा, ठीक। विचलन सबसे अधिक किसका होता है? बैगनी का ही होता है। सबसे अधिक किसका होता है विचलन? बैगनी का। सबसे कम किसका होता है? लाल का, ठीक। इसके साथ में आपसे तरंग दैर्ध्य को, तरंग दैर्ध्य को लैम्डा से दिखाते हैं, तरंग दैर्ध्य पूछेगा सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसका होता है तो लाल का होता है। सबसे कम किसका होता है आपका तो होता है बैगनी का। ये ती-, ये प्रश्न आप जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, इसी में से आपको प्रश्न देगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बता दी, इसको कहीं नोट्स भी कर लीजिएगा, इसी में से पूछेगा। तो आपका प्रश्न था आठवां का और आठवां का था आपका सही जवाब सी। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होता है, ऑप्शन एक होगा या एक से कम या एक से अधिक या अनंत। तो फ्रेंड्स देखिए समतल दर्पण है उसका निर्मित प्रतिबिंब, प्रतिबिंब का आवर्धन जो होगा एक के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा ए, ठीक है। इसके साथ में फ्रेंड्स आप कंसेप्ट बताते, एक होता है अवतल दर्पण, अरे अवतल लेंस, अवतल लेंस, और एक होता है उत्तल लेंस, उत्तल लेंस।
ठीक, देखिए अवतल लेंस का जो आवर्धन होता है हमेशा माइनस होता है, ऋणात्मक होता है। आवर्धन क्या होता है? ऋणात्मक। उत्तल लेंस का जो आवर्धन पूछेगा तो उसका क्या होता है? धनात्मक। इसको भी साथ में आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, दसवां नंबर का, वायु में प्रकाश की चाल। देखिए वायु में प्रकाश की चाल क्या है? तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है, जबकि एक पदार्थ में इसकी चाल एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकंड हो जाती है, तो पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स अपवर्तनांक बराबर क्या होता है? ये अपवर्तनांक को एन से दिखाते हैं, एन बराबर होता है सी अपान बी। सी जो होता है वायु में प्रकाश की चाल है और ये किसी माध्यम में प्रकाश की चाल है। चलिए देखिए वायु में प्रकाश की चाल कितना दिया है? तीन गुणे दस पे आठ, और किसी माध्यम में यानी कि पदार्थ में अपवर्तनांक कितना दिया है? अपवर्तनांक कर रहे हैं, चाल कितना दिया है? एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ। देखिए इससे ये कट जाएगा, एक दशमलव पाँच का तीन में भाग देंगे तो कितने बार में जाएगा? दो बार में, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? दो। चलिए ऑप्शन देखते हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या होगा? डी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ सब केमिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट सवाल को देख लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है आपका पहला सवाल है कि एच टू एस विलयन का पीएच मान होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स एच टू एस पता होगा आपका कि एच टू एस एक अम्ल होता है और अम्ल का जो पीएच मान होता है जीरो से कम, अरे सात से कम होता है, और क्षारीय का जो होता है पीएच मान सात से अधिक होता है। तो यहाँ एच टू एस क्या है आपका? एक अम्ल है, तो अम्ल होने के कारण इसका जो पीएच मान होगा सात से कम होगा। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन में जब देखेंगे तो इसका सही जवाब आपका होगा सी, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में प्रबल क्षार है, तो आपको बताना है कि प्रबल क्षार कौन सा ऑप्शन है। Calcium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide या अमोनिया हाइड्रोक्साइड। तो फ्रेंड्स यहाँ से पूछ रहा है प्रबल क्षार क्या है, तो सबसे ज़्यादा प्रबल क्षार आपका है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। इसका सही जवाब होगा आपका बी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है तेरहवां नंबर का, कि धातु जो सरलता से ऑक्सीकृत होता है उसे कहते हैं। जैसे देखिए ऑप्शन है कॉपर कहेंगे, सिल्वर कहेंगे, एल्यूमिनियम कहेंगे या पीटी कहेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें से जो धातु जो सरलता से ऑक्सीकृत होता है वो एल्यूमिनियम है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा एल्यूमिनियम। चलिए ठीक है, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है चौदहवां नंबर का कि मार्श गैस का रासायनिक सूत्र, इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये प्रश्न है मार्श गैस, इसको याद रखिएगा। मार्श गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? देखिए सी एच फोर होगा, सी टू एच फोर होगा, सी टू एच टू होगा या सी टू एच सिक्स होगा। तो मार्श गैस का डायरेक्ट फार्मूला याद रखिएगा सी एच फोर, जिसे हम क्या कहते हैं मेथेन भी कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं मेथेन भी कहते हैं। तो मार्श गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? सी एच फोर या मेथेन, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
आपके सामने यह पंद्रहवां नंबर का सवाल है कि एक विलयन में, ठीक है, हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रण एक गुणे दस पे माइनस बारह मोल प्रति लीटर है, इस विलयन का पीएच मान होगा। देखिए सवाल फ्रेंड्स, इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। देखिए यहाँ पे हाइड्रोक्साइड दिया, हाइड्रोक्साइड देने का मतलब OH माइनस का मान कितना दिया है आपका, एक गुणे दस पे माइनस बारह दिया है। देखिए फ्रेंड्स, आपको H प्लस आयन और OH माइनस आयन पे जब हम गुणा करते हैं तो इसका मान किसके बराबर होता है, एक गुणे दस पे माइनस चौदह के बराबर होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, H प्लस आयन का पहले मान ज्ञात करेंगे तभी पीएच का मान ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको ट्रिक से भी बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को ट्रिक से बताएंगे, पहले ये कंसेप्ट आप समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे क्या है, एक गुणे दस पे माइनस बारह हो जाएगा तो ये हो जाएगा एक गुणे दस पे माइनस चौदह, ठीक। देखिए H प्लस आयन निकाल लीजिए पहले, तो क्या करें, एक गुणे दस पे माइनस चौदह अपान ये पक्षांतर एक गुणे दस पे माइनस बारह, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या होगा ये कि दस पे माइनस चौदह होगा, इस घात को ऊपर ले जाएंगे तो प्लस हो जाता है, दस पे माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, ऊपर जाएगा ना। देखिए आधार बराबर होता है, घात घटा दीजिए तो दस पे माइनस कितना बचेगा, दो बचेगा। अब H प्लस आयन का मान कितना आया है आपका, दस पे माइनस दो आया है। अब फ्रेंड्स इसका पीएच मान ज्ञात करना है तो पीएच मान बराबर होता है minus log H plus ion होता है। अब यहाँ पे minus log H plus ion का मान कितना है, दस पे माइनस दो। अब देखिए जब दस पे माइनस दो इधर लाएंगे दो को तो ये माइ ये माइनस इधर आ गया तो ये माइनस माइनस देखिए माइनस ये है और माइनस ये वाला यहाँ पे आ जाएगा, ये लाख कितना हो जाएगा आपका, लाख दस हो जाएगा। और लाख दस का मान एक होता है तो ये माइनस माइनस प्लस क्या हो जाएगा, प्लस दो गुणे एक हो जाएगा तो कितना हो जाएगा दो। इसका पीएच मान कितना आया आपका, दो आया। अब देखिए जब पीएच मान दो आया गया, अब इसको हम ट्रिक से कैसे लगाएंगे, तो इस सवाल का सही जवाब तो ए है। देखिए फ्रेंड्स अब ट्रिक बताते हैं आपको, ट्रिक कैसे आप इसमें लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स जब हाइड्रोक्साइड आयन का मान देगा ना, यानी OH माइनस का मान देगा, ठीक है, दिया है दस पे माइनस बारह, जब ये देगा तो आपको जब भी पीएच मान पूछे तो आपको OH प्लस ज्ञात करना है, H प्लस आयन ज्ञात करना। अब H प्लस आयन कैसे ज्ञात करेंगे, तो आप सीधे जो यहाँ पे दिएगा घात ना तो उसको चौदह में से घटा दीजिएगा। जब चौदह से घटाएंगे तो चौदह में से घटाएंगे तो माइनस कितना बचेगा, माइनस दो। और जब सही माइनस दो आएगा, H प्लस आयन का मान माइनस दो होगा, तो जो यहाँ पे घात रहेगा यही बताना है आंसर, दो ही बताना, लेकिन माइनस रहेगा तो प्लस में बताइएगा, प्लस रहेगा तो माइनस में बताइएगा। तो इसका सही जवाब आपका ए वाला होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को यहाँ पे देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है, जिसका ऑप्शन है अग्न्याशय, यकृत, अमाशय या वृक्क। तो इसका सही जवाब होगा यकृत, आप याद रखिएगा। अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कौन करता है फ्रेंड्स? यकृत करता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, केवल नर जनन में पाए जाने वाली ग्रंथि है, ठीक है। ऑप्शन है प्रोस्टेट, जठर, पेरिनियल या पैनक्रियाज। तो फ्रेंड्स जो नर में से केवल नर में पाया जाता है वो होता है प्रोस्टेट, इसका सही जवाब होगा ए। तो नर में जो पाए जाने वाली ग्रंथि है सिर्फ नर में ही पाया जाता है, तो ये प्रोस्टेट होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का जो है जो वीवीआई प्रश्न है ये भी आपका साथ में कि मुकुलन पाया जाता है, यानी मुकुलन किस में पाया जाएगा? प्लेनेरिया में, हाइड्रा में, लिशमैनिया में या सभी में? तो फ्रेंड जो मुकुलन होता है वो आपका हाइड्रा में पाया जाता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका हाइड्रा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि आनुवंशिकता के जनक है, यानी आनुवंशिकता के जनक कौन है? ऑप्शन है Charles Darwin, Hugo de Vries, Gregor Johann Mendel या हरगोविंद खुराना। तो फ्रेंड्स आनुवंशिकता के जो जनक है ग्रेगर जार मेंडल है, तो इसका सही जवाब होगा सी। इसको डायरेक्ट आप याद रखिए, जितने फ्रेंड्स प्रश्न बता रहे हैं आपको। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, उद्यान मटर में अप्रभावित लक्षण है, यानी उद्यान मटर है उसमें अप्रभावित लक्षण कौन है? ऑप्शन है लंबे तने, झुर्रीदार बीज, गोल बीज या फैली हुई फली। तो फ्रेंड्स जो उद्यान मटर होता है ना उसमें जो अप्रभावित लक्षण था वो था आपका झुर्रीदार बीज, तो इसका सही जवाब हुआ आपका बी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके विज्ञान के मोस्ट इम्पॉर्टेंट 20 क्वेश्चन आप सभी को कराए हैं। तो फ्रेंड्स जितने भी आपको क्वेश्चन करा रहे हैं उन सभी क्वेश्चन को आप जरूर देखिए, उसी में से प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में पूछेगा। फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट वीडियो कुछ समय के बाद आपका न्यूमेरिकल से संबंधित दर्पण का जितने भी न्यूमेरिकल उनसे संबंधित important question कराएंगे, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।